विफाकी वजीर साइंसेट टेकनोलोजी फवाज चौधरी ने आजादी मार्च पर तनकीद करते हुए कहा है कि मौलणा के धरने का मकसद क्या है समझ नहीं आता विफाकी वजीर बराय साइंसेट टेकनोलोजी फवाज चौधरी के फजलू रह्मान की अजादी मार्च पर एक बार फिर तनकीद के निश्तर कहा है कि मौलाना साहब तो इंतिखाबात में भी मुश्किल से 6 सीटे जीते हैं धरने का मकसद क्या है समझ नहीं आता विफाकी वजीर का कहना था कि जब धुको जहद की बुनियाद और नजरिया ना हो तो जे यू आई जैसे मार्च होते हैं मकसूस तबका मुफादात के लिए मुलकी मुफाद पसे पुष्ट डाल दे तो मकबूलियत नहीं मिलती इफाकी वजीर ने कहा कि जे यू आई फे के धरने को पाकिस्तान तहरीक इंसाब के धरने से जोड़ना बद्यानती है इस धरने का ना सर है ना ही कोई पैर अभी तक जमियत उल्मा इसलाम फे के साथ मोहिदा मौदूद है हुकूमत ने सियासी हिकमत अमली का मुझारा किया है और हुकूमती मुझाकराती कमेटी ने मौमले को अकलमंदी से सभाला हुआ है